आपको क्या लगता है कि कौन सा बच्चा अपने क्लॉथ्स हैम्पर में डालना सबसे पहले स्टॉप करेगा? अस्सलाम वालेकुम, ये है introduction to psychology part two dear knowledge की तरफ से। अच्छा, chapter3 हमने स्टार्ट किया हुआ है। chapter3 है Learning के बारे में। काफ़ी सारे टॉपिक्स थे जो इसमें हमने कवर किए, from classical conditioning to operant conditioning. अभी जो हम कवर कर रहे हैं उसमें हमने Operant Conditioning स्टार्ट किया है और Operant Conditioning में काफ़ी सारे ऐसे टॉपिक्स थे जो हमने कवर कर लिए थे। अब Operant Conditioning में जो नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है the concept of reinforcement. Concept of reinforcement का अगर थोड़ा सा आपको बता दूं कि अब तक हमने क्या कवर किया, तो उसमें हमने primary reinforcer and secondary reinforcer को कवर कर लिया। पॉजिटिव एंड नेगेटिव Reinforcement जो है इसके ऊपर भी मेरा एक लेक्चर मौजूद है इस चैनल पे, और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी, ये लेक्चर्स नहीं देखे हैं, आपने मिस किए हैं और आप देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक्स प्रोवाइड कर दूँगी। इसके अलावा आप इस वीडियो की प्लेलिस्ट सेक्शन में जा सकते हैं जहाँ पर आपको तमाम पिछले लेक्चर्स जो हैं वो sequence wise, sequence according to sequence chapter wise आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा आप वीडियो की इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जा सकते हैं जहाँ पर आपको सारे लेक्चर्स रिलेटेड टू psychology आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे शेड्यूल्स ऑफ Reinforcement. तो ये वीडियो होगी शेड्यूल्स ऑफ Reinforcement के बारे में। So this is going to be lesson 2, types of learning. Types of learning में एक one of the type of learning जो कि है Operant Conditioning, और Operant Conditioning का फिर ये है पार्ट टू आई। जिस तरह मैंने आपको कहा था कि अगर पिछले पार्ट्स या पिछले लेक्चर्स अगर आपने मिस किए हैं तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी आपको लिंक्स मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारी यूट्यूब चैनल पर भी पिछले सारे लेक्चर जो हैं वो सीक्वेंस वाइज आपको मिल जाएंगे बड़े आसानी से। स्टिल अगर आपको कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, आपको नहीं मिल रहा कोई लेक्चर, तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, we will be happy to help you out over there. वहाँ पर आपके साथ हम लिंक शेयर कर देंगे। अच्छा, this is going to be part two I. Part two I है द शेड्यूल्स ऑफ Reinforcement के बारे में, and the schedules of Reinforcement में फिर एक आता है Partial Reinforcement और एक आता है Continuous Reinforcement, जो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। शेड्यूल्स ऑफ Reinforcement में आज हम दो टॉपिक्स कवर करेंगे, एक Partial Reinforcement है और एक Continuous Reinforcement है। अच्छा, वही सिनेरियो अगर आपके सामने मैं पेश करूँ कि एक बच्चा है, एक बच्ची है और वो रेगुलर क्लॉथ्स को जो है बाकायदा कपड़ों को वो तय करके हैम्पर में सब बिल्कुल प्रॉपर सीक्वेंस में रखती है और उसको हर शाम को इस तरह के काम करने पर डॉलर मिलता है या पैसे मिलते हैं उसके, कोई डॉलर हो गया या इस तरह हमारी ज़बान में दस रुपये हो गए, उसको हर शाम को कपड़े पैक करके हैम्पर में रखने के दस रुपये मिलते हैं एवरी नाइट।
इसके बरक्स एक ऐसी बच्ची है जिसको वही काम जो है हर शाम को उसने करना पड़ेगा, हर रात को उसको कपड़े पैक करके हैम्पर में रखने पड़ेंगे। लेकिन फ़र्क इतना है कि उसको हर रात को दस रुपये नहीं मिलते, उसको पैसे जो है वो हर हफ्ते के एंड में मिलते हैं। अब पहले वाले केस में जो बच्ची थी उसको पैसे मिल रहे थे हर रात को काम करने के बाद, और जो दूसरी बच्ची थी उसको आ, मिल रहे हैं पैसे हर हफ्ते के एंड में। अब फ़र्ज़ करें फ़र्ज़ करें कि इनसे ये पैसे जो हैं वो ले लिए जाते हैं, यानी कि दोनों सिनेरियो में, दोनों केसेस में ये जो दोनों बच्चियां हैं जो कपड़े अच्छे से पैक करके संभाल के रखती हैं, लेकिन दोनों को अब पैसे नहीं मिल रहे इसके, दोनों को इसका इनाम नहीं मिल रहा, दोनों को इसकी Reinforcement नहीं मिल रही, रीइंफोर्सर्स नहीं मिल रहे इनको। तो आपको क्या लगता है कि कौन सा बच्चा जो है वो सबसे पहले कपड़े तय करके संभाल के रखने वाला काम स्टॉप करेगा? It will be this second girl. दूसरी लड़की जो है ये आ, सबसे एंड में होगी और जो फर्स्ट वाली है ये सबसे पहले आ, काम जो है वो स्टॉप करेगी। सेकंड गर्ल जो है वो उसी तरह अपना ये काम, अपनी ड्यूटी जो है वो हर रात को करती रहेगी, और जो फर्स्ट जो लड़की है जिसको हर रात को कपड़े तय करके रखने के दस रुपये मिलते थे वो सबसे पहले स्टॉप करेगी। सेकंड वाली लड़की जो है वो रह जाएगी, वो फिर भी मतलब टाइम लेगी स्टॉप करने में। क्यों? क्योंकि फ़र्स्ट वाली जो है उसको हर रात को पैसे मिलते हैं, दस रुपये मिलते हैं काम करने के। अगर उसको पहली रात पे नहीं मिले, दूसरी रात पे नहीं मिले, तीसरी रात को उसको नहीं मिले कपड़े तय करके संभाल के रखने के, तो वो आगे जो है वो ये प्रोसेस नहीं करेगी, आ, मतलब नहीं फिर अब कपड़े संभाल के रखेगी। जो दूसरी लड़की है इसको हफ्ते के एंड में मिलते हैं, तो अगर पूरा हफ्ता ये लगी रहेगी अपनी ड्यूटी जो है वो परफॉर्म करती रहेगी, हफ्ते के एंड में इसको नहीं मिले आ, पैसे, तो अगले हफ्ते के लिए भी ये अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म करती रहेगी। थोड़े से ज़्यादा टाइम लगेगी लगेगा इसको ये काम स्टॉप करने में। क्यों? क्योंकि इसकी एक उम्मीद होगी कि हो सकता है नेक्स्ट वीक को मिल जाए, हो सकता है कल मिल जाए, है ना। तो फर्स्ट वाले के चूँकि रेगुलर मिल रहे थे लेकिन वो पहले स्टॉप कर जाएगी अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म करना, और जो सेकंड वाली है वो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगी लगाएगी ड्यूटीज़ स्टॉप करने, परफॉर्मेंस जो अपनी ड्यूटी वो परफॉर्म करती थी इसको स्टॉप करने में टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगाएगी। तो ये जो सिनेरियो था ये डिफ़ाइन करता है कॉन्सेप्ट जिसको हम कहते हैं द Partial Reinforcement Effect.
तो Partial Reinforcement Effect की अगर डेफिनेशन मैं आपके साथ शेयर करूँ तो Partial Reinforcement Effect की डेफिनेशन है the tendency for a response that is reinforced after some but not all correct responses to be very resistant to extinction. यानी कि एक रिस्पॉन्स की टेंडेंसी जिसको हम रीइंफोर्स करते हैं after some but not all, यानी कि कुछ रिस्पॉन्सेज वो दे देती हैं, कुछ रिस्पॉन्सेज के बाद हम उसको रीइंफोर्स कर रहे हैं। हर रिस्पॉन्स के बाद हम नहीं इसको रीइंफोर्स कर रहे कि हर रिस्पॉन्स में जो है उसको इनाम मिलेगा, हम ऐसा नहीं कर रहे। हम कुछ रिस्पॉन्सेज के बाद हमने कुछ रिस्पॉन्सेज रखी हैं कि ये रिस्पॉन्स इतने रिस्पॉन्स इतने टाइम के बाद या इतने रिस्पॉन्स के बाद सम रिस्पॉन्सेज के बाद जो है इसको रीइंफोर्स किया जाएगा। उस टेंडेंसी को, the tendency for response that is reinforced after some but not all correct responses to be very resistant to extinction. यानी कि Partial Reinforcement Effect क्या कहते हैं? Partial Reinforcement Effect पार्शियल किसे कहते हैं? एक होता है कंप्लीट फुल और एक होता है पार्शियल। पार्शियल मतलब आधा। तो Partial Reinforcement Effect यानी कि आधा Reinforcement Effect, यानी कि जब वो हर बार करेक्ट रिस्पॉन्सेज दे रही है तो हर बार करेक्ट रिस्पॉन्स देने पे हम उसको नहीं रीइंफोर्स कर रहे, हम कुछ रीइंफोर्स रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सेज के बाद जो है वो उसको रीइंफोर्स कर रहे हैं। जिस तरह कपड़े पैक करके संभाल के रखना है तो हर बार कपड़े पैक करके संभाल के रखना, हर बार कपड़े पैक करके संभाल के रखने के बाद उसको इनाम देना जो है वो Partial Reinforcement Effect नहीं है, बल्कि वो हर बार कपड़े संभाल के पैक तय करके संभाल के वो रख रही है, लेकिन उसको हम रीइंफोर्स कुछ रिस्पॉन्सेज के बाद दे रहे हैं, यानी कि हफ्ते के एंड में या महीने के एंड में, तो इसको हम कहते हैं Partial Reinforcement Effect. जबकि Continuous Reinforcement क्या है? Continuous Reinforcement है the reinforcement of each and every correct response, यानी कि अगर हर करेक्ट रिस्पॉन्स देने पे आप उसको रीइंफोर्स कर रहे हैं, हर करेक्ट रिस्पॉन्स देने पे आप उसको इनाम दे रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे Continuous Reinforcement, यानी कि आप कॉन्टीन्यूसली उसको रीइंफोर्स कर रहे हैं। जबकि Partial Reinforcement Effect क्या था? Partial Reinforcement Effect में ये था कि जब कुछ करेक्ट रिस्पॉन्सेज दे देंगी उसके बाद फिर आप उसको इनाम देती हैं। Continuous Reinforcement में क्या है कि वो जब भी करेक्ट रिस्पॉन्स दे रहे हैं आप उसको इनाम दे रहे हैं। Partial Reinforcement Effect के कुछ पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट जो मैंने यहाँ पर आपके साथ शेयर करने हैं। These are very important, यानी कि एक Key Points आप इसको समझ लें कि इसको आप समझ जाएंगे तो आपको Partial Reinforcement Effect जो है वो अच्छे से समझ आ जाएगा।
Partial reinforcement effect जो है वो एक साइकोलॉजिकल फिनोमेना है जहाँ पर behaviour is more resistant to extinction when it is followed by a reward only occasionally rather than always. यानी कि Partial Reinforcement Effect एक ऐसा साइकोलॉजिकल फिनोमेना है जहाँ पर कोई भी ऐसा बिहेवियर, कोई भी रिस्पॉन्स जो है वो इतनी आसानी से एक्सटिंक्ट नहीं होता, वो इतनी आसानी से जो है वो स्टॉप नहीं होता, इतनी आसानी से वो ख़त्म नहीं होता वो रिस्पॉन्स या वो बिहेवियर जो है। अगर उसकी शर्त यह है, अगर आप चाहते हैं कि कोई भी बिहेवियर, कोई भी रिस्पॉन्स जल्दी ना एक्सटेंड हो जाए, जल्दी ना स्टॉप हो जाए, तो उसमें क्या होता है कि वो उस बिहेवियर को हम ओकेजनली रिवॉर्ड करते हैं, यानी कि कभी कभी हम उसको रिवॉर्ड देते हैं, हम उसको हमेशा रिवॉर्ड नहीं देते हैं, क्योंकि अगर हम उसको हमेशा रिवॉर्ड देंगे तो चांसेस ज़्यादा होते हैं कि वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा, वो बिहेवियर ज़्यादा एक्सटिंक्ट हो जाएगा। तो अगर कोई भी बिहेवियर जिसको हम ओकेजनल बेस पे या कभी-कभी बेस पे हम उसको रिवॉर्ड देते हैं, हमेशा रिवॉर्ड नहीं देते हैं, तो ऐसा बिहेवियर जो है वो ज़्यादा रेजिस्टेंट होता है टू एक्सटिंक्शन। तो Partial Reinforcement Effect में है कि हम किसी भी बिहेवियर को इंटरमिटेंटली रीइंफोर्स करें तो वो ज़्यादा टाइम तक वो बिहेवियर चलता है, ज़्यादा टाइम तक हमें उस तरह के रिस्पॉन्सेज मिलते हैं अगर हम उसको ओकेजनली जो है रीइंफोर्स करें। लेकिन अगर उसको कॉन्सिस्टेंटली आप रीइंफोर्स करेंगे तो उसके एक्सटिंक्ट होने के चांसेस यानी कि ज़्यादा होते हैं। लेकिन आप चाहते हैं कोई भी बिहेवियर जल्दी ना ख़त्म हो जाए तो उसमें हम क्या करते हैं, उस बिहेवियर को हम ओकेशनली रीइंफोर्स करना शुरू कर देते हैं, इंटरमिटेंटली रीइंफोर्स करना शुरू कर देते हैं, यानी कि कभी कभार, यानी कि इस तरह पूरा हफ्ता अगर ये बच्चा जो है अपना होमवर्क टाइम पे करेगा तो हफ्ते के एंड में जो है इसको वेरी गुड मिलेगा। या अगर ये बच्चा जो है या ये एम्प्लॉय जो है पूरा महीना अगर ये रेगुलर आया तो इसको महीने के एंड में जो है वो रेगुलर आने के बोनस मिलेगा, रेगुलर आने का जो है वो बोनस मिलेगा। तो इसमें क्या है कि बिहेवियर ज़्यादा टाइम तक फिर उसी तरह रहता है, बेशक अगर आप उसको रिवॉर्ड ना दें तो एक्सटिंक्ट होने में इसको टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिज्म ने अपने बिहेवियर को एसोशिएट कर दिया है ओकेशनल रिवॉर्ड्स के साथ। ऑर्गेनिज्म को लगता है कि अभी भी टाइम है, हो सकता है कि मेरे कुछ और अटेम्प्ट्स करने पर मुझे रिवॉर्ड मिल जाए। या अक्सर आप देखें ना, कुछ एम्प्लॉयज़ को महीने के एंड में तनख्वाह ना मिले तो वो अगले महीने भी आ रहे होते हैं। अगले महीने वो क्यों आ रहे होते हैं? क्योंकि उनको लगता है कि शायद इस महीने नहीं मिली, हो सकता है अगले महीने मिल जाए तनख्वाह, हो सकता है इसके साथ डबल मिल जाए। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो ओकेजनल रिवॉर्ड हो गया। लेकिन अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय है कि जो आपके पास आते हैं, आप उसको रेगुलर बेस पे देते हो कि इतने पैसे पर डे मैं आपको मज़दूरी दूंगा। वो आते हैं और आपको उसको पे करते हो, दिन के एंड में आप उसको पे करते हो, लेकिन दो तीन दिन आप उसको ना पे करें तो चौथे दिन वो नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि उसको पता है कि आप उसको नहीं पे करने वाले। लेकिन अगर आप उसको कहते हो कि नहीं मैं महीने के एंड में आपको पे करूँगा, वो पूरा महीना आ जाएगा, आप उसको महीने के एंड में पे करते हो, वो पूरा महीना आता है, आप उसको महीने के एंड में पे करते हो। फिर ऐसा वक्त आता है कि पूरा महीना वो आता है, आप उसको महीने के एंड में पे नहीं करते, वो अगले महीने भी आएगा। क्यों? या वो हो सकता है दो तीन हफ्ते और आ जाएँ, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि वो तीन चार दिन बाद जो है वो आ, नहीं आएगा, वो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा उसको ना आने में। तो इसमें क्या है, क्योंकि ऑर्गेनिज्म ने अपनी बिहेवियर को एसोसिएट कर दिया है ओकेजनल रिवॉर्ड्स के साथ। तो यही कॉन्सेप्ट है Partial Reinforcement Effect का कि अगर आपको ओकेजनल बेस पे रिवॉर्ड मिलता है तो आपका वो बिहेवियर ज़्यादा अरसे तक चलता है, और अगर वो रिवॉर्ड मिलना बंद हो जाए तो वो बिहेवियर एक्सटिंक्ट होने में ज़्यादा टाइम लगेगा, जिस ज़्यादा जल्दी वो नहीं एक्सटिंक्ट होगा। इससे रिलेटेड एक दूसरी एग्जांपल आपके साथ शेयर कर देती हूँ, एक वेंडिंग मशीन की। अक्सर आप लोगों ने पार्क्स में भी देखा होगा, वो जो एक मशीन सी होती है जिसमें आप कॉइन डालते हो और उस मशीन का एक हाथ सा होता है और और वो जो है आप उसको मूव करते हो और वो फिर जाके आपके लिए कोई ना कोई जो आपको उसमें खिलौना पसंद होता है या कोई चॉकलेट वगैरह कोई भी चीज़ उस मशीन के अंदर डाली होती है, तो आपको कोई भी चीज़ पसंद होती है तो आप वो जो है टेडी बियर या कुछ भी उठाने की कोशिश करते हैं, तो कभी आपको उसमें सही नाम मिल जाता है और कभी-कभी जो है हाथ से वो टेडी बियर फिसल जाता है या वो मशीन काम नहीं करता। तो आप ये नहीं करते कि आप कहते हो नहीं मैंने अगली बार दोबारा ट्राई नहीं करना या मैंने नहीं करना, आप दूसरा कॉइन डालते हो, दोबारा ट्राई करते हो, आप तीसरा कॉइन डालते हो, दोबारा ट्राई करो, चार पांच ट्राई करने के बाद कभी आपको टेडी बियर मिल जाता है। अगर मिल जाता है तो आपका वो बिहेवियर और स्ट्रॉन्ग हो जाता है, आप दोबारा उसके अंदर कॉइन्स डालते हो, आप मज़ीद कोशिश कर रहे होते हो, तो एक किस्म की लालच आपकी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि हर बार आपको उसमें अवार्ड जो रिवॉर्ड है वो नहीं मिल रहा, ओकेजनल बेस पे आपको मिल रहा है, कभी मिला कभी ना मिला। तो ये क्या है, ये Partial Reinforcement Effect फॉलो हो रहा है, आपका बिहेवियर एक्सटिंक्ट होने में ज़्यादा टाइम लगा रहा है। इसी तरह एक वेंडिंग मशीन है जिसमें चाइल्ड जो है वो कॉइन डालता है और उसमें उससे कैंडी मिल जाती है, लेकिन हर बार उसको कैंडी नहीं मिलती, कभी कैंडी मिली कभी ना मिली, तो वो उसके अंदर सिक्का डालता है और हैंडल को जो है ही टर्न द हैंडल, तो कभी कैंडी बाहर निकल आती है कभी कैंडी नहीं निकलती। इवन के बच्चे को हर बार कैंडी नहीं मिल रही, लेकिन वो बच्चा जो है वो कॉन्टीन्यूसली वो अपने कॉइन्स डालता जा रहा है मशीन में <clears throat> क्योंकि उसकी एक उम्मीद होती है कि हो सकता है अभी मुझे कैंडी मिल जाए। तो ये बिहेवियर ज़्यादा देर तक परसिस्ट करता है, ज़्यादा देर तक चल रहा होता है, इसलिए इसको हम कहते हैं Partial Reinforcement Effect। और अब कभी-कभी आपने ऑब्ज़र्व भी किया होगा कि आप इस तरह की चीज़ों में जब टेक पार्ट करते हैं, आप कॉइन्स डालते हैं, कभी-कभी आपको इस तरह की मशीन्स में से टेडी बियर निकल आता है, कभी नहीं मिलता, कभी मिलता है कभी नहीं।
अमूमन इस तरह के केसेस भी आपने विटनेस किए होंगे या आपके साथ ख़ुद इस तरह हुआ होगा कि आप तब तक नहीं स्टॉप करते जब तक आपके ख़ुद के कॉइन्स ना ख़त्म हो चुके हों। अगर आपके पास और कॉइन्स होते तो आप दोबारा ट्राई करते। क्यों? This is called partial reinforcement effect. ये एक किस्म का एक साइकोलॉजिकल ट्रिक आपके साथ यूज़ किया जा रहा होता है जिसमें उनको बेनिफिट मिल रहा होता है और आप यहाँ पर Reinforcement के चक्कर में बार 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 आप ट्राई कर रहे होते हैं। तो इसी तरह ये बच्चा जो बार बार वेंडिंग मशीन में कॉइन्स डाल रहे हैं, what if the child receives candy every time and then it stops? अगर उस बच्चे को हर बार कैंडी मिल रहा है और फिर अचानक से जो है वो कैंडी दे मिलना जो है वो स्टॉप हो जाता है फॉर एवर, तो फिर क्या होगा? तो अगर बच्चे को हर बार कैंडी मिल रहा है कॉइन डालने पर और फिर सडनली वो मशीन रुक जाती है, तो definitely they will likely stop using the machine very quickly. This is because कि behaviour is no longer followed by a reward, और बच्चे ने एसोशिएट किया था अपने बिहेवियर को एक कंसिस्टेंट रिवॉर्ड के साथ। इट डिपेंड्स आप अपने बिहेवियर को किस चीज़ के साथ एसोशिएट कर रहे हैं। ज़रा पहली एग्जांपल मैंने आपको बताई थी कि कभी कैंडी मिली, कभी कैंडी ना मिली, कभी इस तरह हुआ, कभी कि टेडी बियर मिला, कभी ना मिला, आप फिर भी कॉइन्स डाल रहे होते हैं। वो क्या होता है कि वो Partial Reinforcement Effect होती है जिसमें आप अपनी बिहेवियर को ओकेजनल रिवॉर्ड्स के साथ लिंक कर देते हैं, एसोशिएट कर देते हैं। लेकिन अब यहाँ पर बच्चे को हर बार कैंडी मिल रही है, हर बार कैंडी मिल रही है कॉइन डालने पर, और फिर अचानक से मशीन ने कैंडी देना स्टॉप कर दिया है, तो बच्चे का जो बिहेवियर है वो भी जल्दी स्टॉप हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उस बच्चे ने अपने बिहेवियर को कॉन्टीन्यूस रिवॉर्ड के साथ एसोशिएट कर लिया है, यानी कि कंसिस्टेंट रिवॉर्ड मिल रहा है, कंसिस्टेंट रिवॉर्ड के साथ उसका बिहेवियर लिंक हो गया है। अब कंसिस्टेंट रिवॉर्ड नहीं मिलेगा तो बच्चा कहेगा कि बस आगे और नहीं मिलना रिवॉर्ड। ठीक है, इस तरह होता है ना कि अक्सर आप किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी बच्चे को कॉन्टीन्यूसली हर एक आंसर सही देने पर जो है आप उसको प्रेज़ करते हैं, नोटबुक्स में उसको स्टार्स देते हैं, और फिर आप उसको एक दो आगे जो है उसने अगर एक दो क्वेश्चंस ठीक नहीं किया आप उसको स्टार ना दे तो आगे से अच्छा नहीं परफॉर्म कर रहा होता। क्यों? क्योंकि आपने उसके बिहेवियर को एक कंसिस्टेंट रिवॉर्ड के साथ एसोशिएट कर दिया। लेकिन अगर आप उस बच्चे को कहते हैं कि अगर आपने इतने आंसर सही दिए फिर मैंने एंड में आपकी नोटबुक चेक की कि उसमें इतनी मिस्टेक्स नहीं थे, then I will give you a star और समथिंग लाइक दैट, तो बच्चे का बिहेवियर ज़्यादा लॉन्ग चलता है। तो this was the difference between a partial reinforcement effect and continuous reinforcement. Partial reinforcement में ये होता है कि ओकेजनल रिवॉर्ड्स होते हैं, Continuous Reinforcement में कंसिस्टेंट रिवॉर्ड्स होते हैं। एक दूसरी एग्जांपल आपके साथ शेयर कर लेती हूँ, that will be an example two which is about work place. बच्चों की एग्जांपल तो आपके साथ शेयर हो गई है, अब थोड़े से बड़ों की एग्जांपल भी शेयर कर लेते हैं। खैर वेंडिंग मशीन हम बड़े भी यूज़ करते हैं।
अच्छा, वर्क प्लेस की एग्जांपल आपको देती हूँ। ये दूसरी एग्जांपल है और इसमें दो एम्प्लॉयज़ हैं। एक एम्प्लॉय जो है वो जब भी अच्छा परफॉर्म करता है, हाई क्वालिटी रिपोर्ट देता है, तो उसको आ, हर बार जो है वो नहीं रीइंफोर्स किया जाता। कुछ टर्म्स होते हैं कि इतनी हाई क्वालिटी रिपोर्ट्स जब वो देता है तो उसके बाद कुछ नंबर्स होते हैं कि इतना उसने किया तो उसके बाद जो है उसको बोनस मिल रहा है, या उसने इतने सेल्स टारगेट जो है उसको मीट किए तो उसके बाद जो है उसको बोनस मिला या रिकॉग्निशन मिली। यानी कि ओकेजनल बोनस है, ओकेजनल रिकॉग्निशन है कि पूरा महीना जो है ये इस एम्प्लॉय ने बड़े अच्छे जो है परफॉर्मेंस किया, ये एम्प्लॉय जो है बड़ा रेगुलर है, या इसने इतने इतने सेल्स टारगेट मीट किए तो उस महीने के एंड में उसको जो बोनस मिल रहा है, तो ये जो है ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर अ, अगर उसको नेक्स्ट टाइम बोनस ना भी मिले, वो एम्प्लॉय फिर भी मेहनत करता रहेगा। उसकी उम्मीद होगी कि हो सकता है कि मैं मज़ीद अच्छा परफॉर्म करूँ या इसी तरह अच्छा परफॉर्मेंस देते रहूँ तो कभी ना कभी जो है मुझे बोनस मिल जाएगा, कभी ना कभी जो है वो मुझे अवार्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या है कि कंसिस्टेंट रिवॉर्ड जो है वो एबसेंट है, कंसिस्टेंट रिवॉर्ड नहीं है, ओकेजनल रिवॉर्ड है, जिसकी वजह से वो एम्प्लॉय ज़्यादा देर तक जो है वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है। ऑन द अदर हैंड एक ऐसा एम्प्लॉय है, एक ऐसा वर्क स्पेस है जहाँ पर एक एम्प्लॉय को कंसिस्टेंटली हाई क्वालिटी रिपोर्ट देने पर प्रेस किया जाता है, हाई क्वालिटी रिपोर्ट देने पर रिकॉग्निशन मिलती है, उसको शाबाशी मिलती है, या हाई क्वालिटी पेपर या रिपोर्ट देने पर उसको जो है बोनस मिलता है। तो यहाँ पर क्या है कि वो एम्प्लॉय कंसिस्टेंट रिवॉर्ड के साथ लिंक्ड हो गया है, उसको रेगुलर मिल रहा है। तो अगर किसी एक दिन मैनेजर ने जो है उसको कोई फीडबैक नहीं दी या किसी एक दिन उसके मैनेजर ने उसको रिकॉग्निशन नहीं दी, शाबाशी नहीं दी, तो अगले दिन फिर क्या होगा कि जो जो दूसरा एम्प्लॉय होगा वो उस तरह की एक्सीलेंट रिपोर्ट फिर नहीं देगा। अब यहाँ पर क्या है कि वो रेगुलर अच्छा परफॉर्म कर रहा था, तो रेगुलर अच्छा परफॉर्म करने के साथ हर रिस्पॉन्स पे उसको शाबाशी मिल रही थी मैनेजर से। किसी एक दिन जो है उसने हालांकि अच्छा परफॉर्म किया लेकिन मैनेजर ने उसको शाबाशी नहीं दी, तो यहाँ पर उसने अपना अच्छा बिहेव करना भी स्टॉप कर दिया, अच्छा बिहेव देना भी डिक्लाइन कर दिया। क्यों? क्योंकि उसने अपने बिहेवियर को कंसिस्टेंट रिवॉर्ड के साथ लिंक कर दिया था, मैनेजर ने भी उसके बिहेवियर को कंसिस्टेंट रिवॉर्ड के साथ लिंक्ड कर दिया था, जिसकी वजह से उस एम्प्लॉय ने जल्दी मेहनत करना जो है वो स्टॉप कर दी थी। जबकि पहले वाले एग्जांपल में क्या था कि एम्प्लॉय जो है वो बेचारा मेहनत करता रहता था, करता रहता था, और जब बहुत अच्छा आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दे देता था, बहुत सारे सेल्स टारगेट जब वो मीट करता था, तो फिर जाके उसको मैनेजर से कई शाबाशी मिलती थी। तो वो हमारे पास था Partial Reinforcement Effect, जहाँ पर वो एम्प्लॉय फिर भी लगा रहेगा, मेहनत करता रहेगा कि इतने इतने सेल्स टारगेट मीट करने के बाद या ओकेजनल बेस पे जो है उसको प्रेस किया जा रहा था, रीइंफोर्स किया जा रहा था। So this was the difference between partial reinforcement effect and continuous reinforcement effect. तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा Partial Reinforcement Effect के बारे में और Continuous Reinforcement Effect के बारे में। इसके बाद फिर हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में आप सीखेंगे fixed ratio schedules of reinforcement और उसके बाद आप सीखेंगे variable ratio schedules of reinforcement, fixed interval schedules of reinforcement और variable interval schedules of reinforcement. और फिर एंड में आप मुझे बताएंगे कि इन सब में आपको क्या डिफरेंस नज़र आया और क्या आपको सिमिलर नज़र आया। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है you can like the video. अगर आप इस चैनल पर नए हैं you can subscribe our channel, click on the bell icon so you will never ever miss any notification. इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल के लिंक को, वीडियो के लिंक्स को अपनी फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स से शेयर कर सकते हैं, because sharing is caring. और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।